पानी हर जगह पानी, लेकिन पीने के लिए एक बूंद नहीं। यह है दिल्ली की स्थिति। दिल्ली भारत की राजधानी है और आज़ादी के 75 साल बाद ऐसा लग रहा है कि दिल्ली बहुत ही दयनीय परिस्थितियों में ग्रामीण इलाकों में रह रही है। हर साल मानसून के मौसम में दिल्ली की हालत बद से बदतर होती जाती है। हर साल दिल्ली को एक ही स्थिति का सामना करना पड़ता है और दिल्ली को बरसात के मौसम के लिए दिल्ली सरकार द्वारा तैयार नहीं किया जाता है। दिल्ली की सड़कों पर काफ़ी पानी जमा होता है और ट्रैफिक जाम भी बहुत होता है और हाल के दिनों में लोक निर्माण विभाग द्वारा अनुरक्षित कुछ मुख्य सड़कों पर घुटनों तक गहरा पानी था और सड़क के किसी हिस्से पर आना जाना आसान नहीं था। कभी कभी 1 किलोमीटर तक जाने में कुछ घंटे लग जाते हैं, जबकि माननीय मुख्यमंत्री ने चुनाव के समय दावा किया था कि 1-2 साल में दिल्ली को लंदन या टोक्यो जैसा बनाया जाएगा, लेकिन हालात बिल्कुल उलट हैं। 31 जुलाई 2021 सुबह 9:30 से 10 बजे के को दक्षिणी दिल्ली में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान के पास सड़क का एक हिस्सा धंस गया और दिल्ली यातायात पुलिस ने सड़क के उस हिस्से पर वाहनों की आवाजाही बंद कर दी और IIT Delhi के पास यातायात को डाइवर्ट कर दिया। बीच इसका पता चला। पुलिस ने इलाके में बैरिकेडिंग कर यातायात विभाग को सूचना दी। इसकी पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन इसका कारण DelhiJalBoard से जुड़ी एक टूटी हुई सीवर लाइन हो सकती है, जहां DJB के माध्यम से पानी और सीवर पाइपलाइनों को रखने और बनाए रखने के माध्यम से बहुत अधिक पीने योग्य पानी का रिसाव होता है। कुछ दिनों पहले भारी बारिश ने द्वारका क्षेत्र में एक सड़क को धराशायी कर दिया था। एक कार गड्ढे में फंस गई और उसे क्रेन की मदद से बाहर निकालना पड़ा। दिल्ली पुलिस ने बताया कि इस घटना में किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है। राष्ट्रीय राजधानी और आसपास के क्षेत्रों में पिछले कुछ दिनों से लगातार बारिश के कारण ITO, ring road और मथुरा रोड सहित कई सड़कों पर जलभराव और यातायात जाम हो गया। पुल प्रहलादपुर में जलभराव वाले रेल अंडरपास में सेल्फी लेने के दौरान डूबने से एक व्यक्ति की मौत हो गई। कुछ प्रमुख हिस्सों में जहां जलभराव हो रहा है, उनमें ITO, बाहरी दिल्ली में Narela Lampur underpass, ring road, Pragati Maidan के पास के इलाके, Palam, Kirari, Rohtak road, Dhaula Kuan, Kishanganj rail underbridge, Kapashera underpass, Azadpur underpass, Kanjhawala शामिल हैं। जॉन्टी रोड, विकास मार्ग, गीता कॉलोनी और रामदेव चौक नरेला आदि। बुधवार को यातायात पुलिस के अधिकारियों ने बताया कि जामनगर हाउस के पास शाहजहां रोड का एक हिस्सा क्यू पॉइंट से सी हेक्सागन की ओर लगातार बारिश के कारण धंस गया।
सड़क के एक हिस्से की घेराबंदी कर दी गई थी और ट्रैफिक एक ही लेन पर चल रहा था। नेवादा, अशोकनगर और धौला कुआं के कुछ हिस्सों से भी बस खराब होने की कई शिकायतें मिली, जिसके परिणामस्वरूप उन क्षेत्रों में यातायात की गति धीमी हो गई। दिल्ली सरकार द्वारा निवासियों को मुफ्त पानी की आपूर्ति के विज्ञापन पर बहुत पैसा खर्च किया जाता है, जबकि कुछ को मुफ्त पानी की आपूर्ति मिल रही है, लेकिन दूसरों को पानी के मीटर के कारण वहां का बोझ उठाना पड़ता है। इसके अलावा निवासियों को पानी प्राप्त करने के लिए पानी के पंप या मोटर का उपयोग करना पड़ता है, क्योंकि पानी का दबाव कम होने के कारण उन्हें बिजली बिलों के लिए भारी भुगतान करना पड़ता है। जहां दिल्ली के निवासियों को DelhiJalBoard को पानी और सीवरेज शुल्क का भुगतान करना पड़ता है, वहीं दिल्ली में पानी की कमी है। DelhiJalBoard रिसाव की जांच करने या पुरानी पाइपलाइनों को बदलने में असमर्थ है। इन परिस्थितियों में यदि आपको लगता है कि दिल्ली में रहने वाले लोग दयनीय परिस्थितियों में नहीं रह रहे हैं, तो कृपया टिप्पणी करें और इसे अधिक से अधिक लोगों तक साझा करें ताकि यह दिल्ली सरकार तक पहुंचे। कृपया हमें प्रेरित करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं।
Thanks a lot of watching the video. Please feel free to give suggestion, send motivational videos for the of benefit society, raise your voice by making and sending plays, stories etc. Let us create awareness together. Please feel free to call us if you require any help. You can also be a part of our team or channel as a member or associate. Please call us our contact phone number at 9818003999 or on another phone number at 9540003999 or email at info.consumertimes@gmail.com. Visit our website www.consumertimes.in. Please like this video. Please like, share and subscribe our channel will motivate our team to work hard. Thank you.